हाई गाईज, बेक तो माई चैनल, मेरे चैनल चंदरा व्लोगर पे आप सभी का स्वागत है, जैश्री राम, आज का व्लोग इस्टाट कर रही हूँ गाईज, तो आज का व्लोग में मैं आज का प्रितिक द्रिश्च दिखाती हूँ, जो इवलिंग के टाइन में जो ग्यू मामा सून रहे हैं, तो आप लोग के साथ सेर कर रही हूँ चंदा ममा, अभी तो साम होने वाला है, पूरा साम अभी हुआ नहीं है, लेकिन चंदा ममा का जो द्रिश्च है, ना जारा है, इतना खुर्षूरत, बहुत खुर्षूरत है गाईज, बहुत अच्छा लगाईज मैं ना ममा का प्राक्रिटिक द्रिश्च आपको देखाया, गाईज के टा मरादने अजह चोटा रहे हुआ है, और और बहुत बहुत खुर्षूरत है, बहुत मौन महौक, मतब एक प्राक्रितिक दृष्षय है बहुत अच्छा दिखता है और बता रही हूँ इधर पास में बहुत बड़ा बड़ा अपर्मेंट आप लोग को आजूग आजूमे पास में दिखाई दे रहा होगा देख रहे हैं दिखाई दे रहा होगा अप लोग को और इधर पास में रोड भी है में रोड है हाथ हो मैं ने अप लोग को दिखाया भी यह प्राकृतित भिरिश्या यह जो पौदे यह पेड़ है ना गाई इसका जो नेचुरेल जो रियल जो इसका जो पौधे का जो जो हवा है ना गाइस जो आता है इतना ठंडा इतना सांती इतना सकुन देता है कि क्या वनों जो अधी का टाइम है जो हमें छत में आये है इतना गर्मी दे रहा है इतना मतलब उनकॉंफर्टेवल लग रहा है लेक का वह गया है बोलते हैं चले गया है लेकिन जो सुरज यह जाने के बाद जो यह का आलो आता है फ्रिश्य आता है बहुत अच्छा लग रहा है और गाइस आप लोग को और आप चीज़ दिखाती हूं आईए इधर देखाती हूं तो इधर का नजारा भी आप लोग को दिखा रही हूं मैं अपना घर के आजपास का नजारा शभी आप लोग के साथ शेर कर रही हूं आईए गाई मैं इसकर आप लोग को दिखाती हूं तो गाई जो मैंने आप लोग का यह प्राकृतिक द्रिश्य के बारे में जो मतलब जो बाते बोली हूं क्या आप लोग को कैसा लगता है अच्छा लगता है प्राकृतिक द्रिश्य जो मैंने बोला यह तो रियल है नेचिर एक पेर वहादा इतास कॉछल तुर्टा आपका भी सब्सक्राव आप लोग कमेंड में बताइए गाईस सपोर्ट किजिए मैं नेक्स टाइम से फिर से कुछ नया लेके आने की कोसिज करती हूं और गाईस आप भी तो पुर अश्काम हो गया है ब्लोग बनाने का टाइमिंग भी नहीं है तो मैं नेक्स वीडियो में फिर मिलती हूं आप क्याई लग रहै थैंकियो बइस्टों के लॉप पैस बाइस हूं तो